तो दोस्तों आज खिस वडियों में हम आप सभी से बात करनी वाली हैं सोणी टीवी पर आने वाली सीरियल पुन्य स्लोक अहिल्यवाई के वारे में जिसको दर्श को द्वारा हुआ खूब पसंद किया जाता है और खासकर अहिल्यवाई की किरदार को खूब प्यार मिल रहा ह जिसको अदिती जलतरी निभा रही है तो वहीं इस शो में मलहार राव की किरदार में राजेश श्रंगार पूरी नसर आ रही है और राजेश अपने इस किरदार से खर-खर में फ्रेश रिद्ध हो गए हैं और अपनी दमदार अभीने से दर्शकु की दल में खास जगह बना चुके हैं लेकिन कि आप सभी जानते हैं कि मलहार राव की किरदार में नजर आने वाली अभी नीता राजेश श्रंगार पूरी की रियल लाइफ पत्नी को देखना चाहते हैं और उनकी पत्नी के बारे में चानना चाहते हैं तो हमारे वीडियो के साथ अंत तक बनी रहेगा तो चलिए बढ़ती हैं वीडियो की तरफ आप सभी को हम मिला देते हैं राजेश की पतनी से तो जैसे कि आप सभी जानते हैं कि राजेश टीवी के जानी बानी अभी नीता है तो वहीं राजेश श्रंगार पूरे पहले भी क पसंद किया जा रहा है और इतना ही नहीं राजेश कितनों की पसंद भी बन चुके हैं और वही बात करें इनके करियर की तो उन्होंने करियर के शुरॉat साल 1997 मैं विकी थी इतने साल से काम करने के बाद आज राजिश इस मुकाम पर पहुँच पाई हैं कि ये किसी पहचान के मोहताज नहीं है और आज इनको हर कोई पहचानता है तो वहीं ये तो आप सब ही जानते ही हैं कि इनकी शादी हो चुकी है और इनकी पत्नी को हर कोई देखना चाहता है तो वहीं हम राजेश की पतनी ने खुद गहा कि ऐसा कुछ नहीं है और वो सारी बाते मात्र अफवा हैं तो वहीं ये रही राजेश की पतनी जिन का नाम डिमपल शुरंगारपुरे हैं राजेश और डिमपल की शादी 2005 में हुई थी और अभी डिमपल काफी खुबसूरत भी हो गई है राजेश अपनी पतनी से बहुत फ्यार करती हैं तो देखा आप सभी ने मलहार राव यानि की राजेश की रियल लाइफ पतनी को तो अब आप सभी को इनकी पतनी कैसी लगी हमी कमेंट वोक्स में ज़रूर बताईएगा और आप सभी का क्या कहना है आपको ये सीरियल कैसा लगता है और साथ ही आप सभी कमलहार राव की किरदार में राजेश कैसे लगते हैं ये भी हमें ज़रूर बताईएगा और वीडियो पसंद आया हूँ दिससे लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें धन्यवाद